नमस्कार, मैं चेनाराम महला, असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। अंतर्राष्ट्रीय संबंध व राजनीति के अंतर्गत आज हम दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन दक्षेस, जिसे हम शार्क भी कहते हैं, के बारे में चर्चा करेंगे। SAARC South Asian Association for Regional Cooperation, और जिसे हिंदी में हम कहें तो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थिति देखिए, यहाँ दिख रही है। भारत भारतीय उपमहाद्वीप के ही ज़्यादातर देश हैं, तो वास्तव में ये विश्व के नक्शे में भौगोलिक समीपता के दृष्टिकोण से देखें तो बिल्कुल नज़दीक दिखाई देते हैं एक दूसरे के और एक यूनिटी की तरह दिखाई देते हैं। तो इसी सोच को लेकर के इसकी स्थापना की गई। शार्क या जिसे दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। अब स्थापना के बाद में जिन उद्देश्यों को लेकर के इसकी स्थापना हुई, उन उद्देश्यों पर कहाँ तक ये खरे उतरे हैं और वर्तमान में कहाँ इसकी प्रासंगिकता हमें नज़र आती है, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं शार्क या दक्षेस की स्थापना से। शार्क या दक्षेस का पूरा नाम South Asian Association for Regional Cooperation अर्थात दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। 8 दिसंबर उन्नीस को ढाका में इसकी स्थापना हुई। भारत व उस समय दक्षिण एशिया के सात पड़ोसी देश भारत सहित इसमें शामिल हुए। सर्वप्रथम शुरुआत की बात करें तो 1970 के दशक में बांग्लादेश के तत्कालीन राष्ट्रपति जियाउर रहमान ने दक्षिण एशियाई देशों के व्यापार गुट के सर्जन का प्रस्ताव किया। मई 1980 में दक्षिण एशिया में क्षेत्रीय सहयोग का विचार फिर रखा गया। अप्रैल 1981 में सातों देश के विदेश सचिव कोलंबो में पहली बार मिले। इनकी समिति ने क्षेत्रीय सहयोग के लिए पांच व्यापक क्षेत्रों की इसमें पहचान की। तो व्यापार के दृष्टिकोण से इसकी शुरुआत में स्थापना करने का विचार आया। 8 दिसंबर उन्नीस को बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका के प्रमुखों द्वारा उक्त चार्टर को औपचारिक रूप से स्वीकार किए जाने के साथ ही इसकी स्थापना हुई। तो ये सात देश इसके शुरुआती सदस्य माने जाते हैं। भारत के प्रयासों से इस क्षेत्रीय समूह में अफ़गानिस्तान को शामिल किया गया और 3 अप्रैल 2007 को अफ़गानिस्तान इसका आठवां सदस्य बन गया। तो ये इस प्रकार शार्क की स्थापना हुई। बात करें सदस्य राष्ट्रों की तो शार्क के वर्तमान में जो सदस्य राष्ट्र हैं वो है अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। कुल आठ देश इसके वर्तमान में सदस्य हैं और इस नक्शे के माध्यम से हम इनकी स्थिति देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सारे ही देश जो है एक दूसरे के बहुत ज़्यादा समीप है। इनकी भौगोलिक समीपता जो किसी भी परिसंघ या संघ जब बनाया जाता है तो उसमें पहली जो अनिवार्य शर्त होती है भौगोलिक समीपता की, तो वो इनकी दिखाई देती है हमें। अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव जो छोटा एक द्वीपीय देश है। तो ये इस प्रकार से ज़्यादातर देश भारतीय उपमहाद्वीप के ही और भारत के सभी पड़ोसी देश इसमें शामिल हैं। तो ये थे शार्क के सदस्य राष्ट्र। सहयोग क्षेत्रों का निर्धारण व उद्देश्य। अब इसके जो सहयोग क्षेत्र किन बातों पे हमें सहयोग करना है आपस में और उद्देश्य क्या है उसके बारे में चर्चा करते हैं। शार्क का मूल आधार क्षेत्रीय सहयोग पर बल देना है। अगस्त उन्नीस सौ तिरासी में ऐसे नौ क्षेत्र रेखांकित किए गए थे। कृषि, स्वास्थ्य सेवाएँ, मौसम विज्ञान, डाक तार, ग्रामीण विकास विज्ञान तथा तकनीकी दूरसंचार, यातायात, खेलकूद, सांस्कृतिक सहयोग। तो ये विषय उन्नीस सौ तिरासी में सोचे गए थे। बाद में कुछ और विषय इसमें जोड़ दिए गए, जिसमें आता है आतंकवाद की समस्या, मादक द्रव्यों की तस्करी तथा क्षेत्रीय विकास में महिलाओं की भूमिका। तो बहुत ऐसे क्षेत्रीय सहयोग से संबंधित ऐसे विषय इसमें शामिल किए गए हैं जिसमें ये सभी देश मिलकर के स्वयं का विकास कर सके और लोगों के जीवन स्तर में सुधार किया जा सके। बात करें इसके उद्देश्यों की, तो प्रथम जो उद्देश्य था वो है दक्षिण एशिया क्षेत्र की जनता के कल्याण तथा उनके जीवन स्तर को सुधारना। दूसरा, दक्षिण एशिया के देशों की सामूहिक आत्मनिर्भरता में वृद्धि करना।
तीसरा, क्षेत्र के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक विकास में तेज़ी लाना। चौथा, आपसी विश्वास, सूझबूझ तथा एक दूसरे की समस्याओं का मूल्यांकन करना। पांचवा, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तकनीकी और वैज्ञानिक क्षेत्र में सक्रिय सहयोग एवं पारस्परिक सहायता में वृद्धि करना। छठा जो उद्देश्य है, अन्य विकासशील देशों के साथ सहयोग में वृद्धि करना। और सातवां, सामान्य हित के मसलों पर अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर आपसी सहयोग मजबूत करना। तो जब इनके उद्देश्यों को हम देखते हैं तो ज़्यादातर उद्देश्य ऐसे हैं, क्योंकि भारत सहित ज़्यादातर देश विकासशील देश हैं, जो जिनमें कई प्रकार की समस्याओं से वो जूझ रहे थे। उन समस्याओं को अगर सभी देश मिलकर के सामना करते हैं और एक दूसरे का इन सभी सेक्टरों के अंदर सहयोग करते तो निश्चित ही आज इस उपमहाद्वीप की दशा बदल जाती। तो ये उद्देश्य उनके नेक उद्देश्य थे। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री की पहल पर इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन इसमें कहाँ तक वो आगे चल पाए वो देखने वाली बात होगी। जहाँ बात आती है अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सहयोग करना या अन्य विकासशील देश, अफ्रीका के ज़्यादातर देश जो थे वो भी इनकी ही तरह विकासशील देश थे, स्ट्रगल कर रहे थे, तो उनका सहयोग लेना और अंतर्राष्ट्रीय मंच, संयुक्त राष्ट्र संघ जैसे मंच जहाँ पे एक दूसरे का सपोर्ट करना, तो ऐसे बहुत अच्छे इसके उद्देश्य रखे गए थे। अब बात करें शिखर सम्मेलनों की, तो जो शिखर सम्मेलन हुए आज तक वो इस प्रकार है। प्रथम शिखर सम्मेलन 8 दिसंबर उन्नीस में ढाका में, दूसरा 16 नवंबर उन्नीस सौ छियासी बेंगलोर, तीसरा 21 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी काठमांडू, चौथा 29 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी इस्लामाबाद, पांचवा 21 नवंबर 1990 माले, छठा 21 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे कोलंबो, सातवां 10 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे ढाका। तो ये इस प्रकार आप देख पा रहे हैं कि सारे ही क्रमशः एक के बाद एक सभी देशों में सम्मेलन रखे गए। आठवां इक्कीस मई उन्नीस सौ पचानवे नई दिल्ली, नौवां बारह मई उन्नीस सौ सत्तानवे माले, दसवां उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे कोलंबो, ग्यारहवां चार जनवरी दो हज़ार दो काठमांडू, बारहवां दो जनवरी दो हज़ार चार इस्लामाबाद, तेरहवां बारह नवंबर दो हज़ार पाँच ढाका, चौदहवां तेरह अप्रैल दो हज़ार सात नई दिल्ली, पंद्रहवां एक से तीन अगस्त दो हज़ार आठ कोलंबो, सोलहवां अट्ठाईस उनतीस अप्रैल 2010 थिम्पू और सत्रहवां 10 से 11 नवंबर 2011 अद्दू शहर। और अट्ठारहवां जो है वो 27 से 28 नवंबर 2014 काठमांडू। उन्नीसवां जो कि 2016 में इस्लामाबाद पाकिस्तान में संभावित था, परंतु भारत सहित दो तीन देशों ने पाकिस्तान की स्थिति को देखते हुए वहाँ पे सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसमें शामिल होने से इनकार कर दिया, तो वो वहाँ पे नहीं हो पाया और ये दोबारा 2020 में होना था, लेकिन वो भी इस साल कोरोना की वजह से नहीं हो पाया। तो ये इस प्रकार शिखर सम्मेलन है। अब हम ये सोचें कि इन सबको याद रख लेंगे तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हमें इनमें से जो भारत में शिखर सम्मेलन हुए या जो प्रथम शिखर सम्मेलन है वो, और महत्वपूर्ण जो भारत में जो शिखर सम्मेलन हुए, ऐसे अक्सर पूछे जाते हैं, वो ध्यान रखने आवश्यक है। बात करें सचिवालय की, तो सचिवालय भी इसका एक महत्वपूर्ण अंग है, जो कि सभी प्रमुख उद्देश्य, लक्ष्य वहीं से बैठ करके तय किए जाते हैं। तो इसका सचिवालय दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन दक्षेस का सचिवालय नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित एक कॉम्प्लेक्स है। तो कहाँ पे स्थित है? काठमांडू। यह कॉम्प्लेक्स दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क के आधिकारिक मुख्यालय के रूप में कार्य करता है, जो कि मुख्य रूप से दक्षिण एशिया में स्थित आठ सदस्य देशों का एक आर्थिक और भू राजनीतिक संघ है। मुख्यालय गतिविधियों के समन्वय व क्रियान्वयन पर नजर रखता है और सेवा बैठकों के लिए तैयारी करता है। एसोसिएशन और इसके सदस्य राज्यों के साथ ही अन्य क्षेत्रीय संगठनों के साथ संचार के एक चैनल के रूप में ये कार्य करता है। तो बात करें सचिवालय की, कहाँ पे है वो? काठमांडू में स्थित है। अब साप्टा, ये दक्षेस का एक कह सकते हैं कि बहुत बड़ा एक आउटपुट इससे निकल के सामने आया है। साप्टा दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र, साप्टा दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र के बारे में दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन के बारहवें अधिवेशन में पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में इसमें निर्णय हुआ, जिसमें भारत, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान और मालदीव के बीच 2016 तक मुक्त व्यापार क्षेत्र कायम रखने का, कायम करने का प्रस्ताव रखा गया। तो यूरोप यूरोप का जो यूरो है, उसी तरीके से जो भारत सहित ये जो दक्षिण एशियाई देश हैं, इन्होंने भी अपना यहाँ पे मुक्त व्यापार क्षेत्र, अपने राज्यों की सीमाओं को खोलने की बात यहाँ पे कही गई। उन पे जो प्रतिबंध थे, जो टैक्स थे, उनको कम करने की बात की गई, ताकि सुगमता से एक दूसरे के व्यापारिक क्षेत्र के अंदर सहयोग किया जा सकते, एक दूसरे का विकास कर सके। तो उसको नाम दिया गया साप्टा।
इसमें शार्क देशों के सारे विदेश मंत्री उपस्थित थे। इसमें साफ्टा पर इन देशों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए। तो ये साफ्टा की यहाँ पर स्थापना होती है, परंतु वास्तव में साफ्टा अपने इन लक्ष्यों की प्राप्ति की ओर आगे नहीं बढ़ पाया, क्योंकि 2016 से लेकर अभी तक इतने सालों में ही भारत और पाकिस्तान के बीच में लगातार पाकिस्तान की आतंकवादियों को प्रोत्साहन देने की नीति की वजह से तकरार होती रही और आज भी दोनों देशों के बीच में व्यापारिक संबंध जो है वो अच्छे नहीं है। तो एक दूसरे की सीमाएँ पूरी तरीके से खोलना संभव ही नहीं है, इस वजह से साफ्टा ज़्यादा सफल नहीं हो रहा है। अब बात करें शार्क की भूमिका का मूल्यांकन, कहाँ तक ये सार्थक हुआ है। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना ऐसे समय में हुई थी जबकि इसके कुछ सदस्य देशों के आपसी संबंध सामान्य नहीं थे। आलोचकों के अनुसार सार्क के मार्ग में अनेक कठिनाइयाँ और बाधाएँ हैं जो इन राष्ट्रों को एकजुटता के प्रयासों को साकार नहीं होने दे रही। दक्षिण एशिया की कोई पृथक पहचान नहीं है। इसमें जो देश है उनके अपने अपने पृथक पृथक स्वार्थ व संस्कृतियाँ होने के कारण इनमें एकजुटता हमें नज़र नहीं आती है। जैसे एकजुटता यूरोप के देशों में नज़र आती है, जैसी एकजुटता आप जो है सिंगापुर, मलेशिया, उन देशों में हम देख पाते हैं जो आसियान के देश हैं या जो अफ्रीका के देश हैं, तो उनमें जैसी सांस्कृतिक एकता नज़र आती है वैसे इसमें नज़र नहीं आती है। इसमें बात करें, पाकिस्तान अपने आप को इस्लामिक मध्य पूर्व का अंग समझता है, दक्षिण एशिया का नहीं, तो पाकिस्तान इसे अलग थलग ही रहता है, उसकी ज़्यादा इसमें रुचि भी नहीं है। नेपाल कभी चीन की ओर देखता है और कभी भारत की ओर, तो ये भी इसकी सोच भी भारत और चीन के अंदर बंटी हुई लग रही है। श्रीलंका शार्क की अपेक्षा आसियान की सदस्यता के लिए ज़्यादा इच्छुक है। शार्क के सदस्य राष्ट्रों में अत्यधिक विविधता है। एक तरफ पाकिस्तान जैसा देश जहां कभी सैनिक तानाशाही तो कभी आतंकी संगठनों का बोलबाला रहता है, वहीं दूसरी तरफ नेपाल, भूटान, अफगानिस्तान, श्रीलंका आदि देश जिनका कोई निश्चित विजन नज़र नहीं आता है। इन देशों की नीतियों और दृष्टिकोण भी एक दूसरे के विरोधी हैं। यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भी ये देश एक दूसरे के विरुद्ध मतदान करते हैं। तो जो जिन उद्देश्यों को लेकर के इसकी शुरुआत हुई वो उद्देश्य हमें प्राप्त होते हुए नज़र नहीं आते। पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, अफगानिस्तान आदि देश जो अलग अलग दिशाओं में जाते हुए नज़र आते हैं और इनके मन में भारत को लेकर के भी एक शंका है। भारत को ये एक बिग ब्रदर के रूप में नहीं बल्कि ये सोचते हैं कि इसमें व्यापार सहित जितनी भी सुविधाएं होगी उनसे ज़्यादा फ़ायदा भारत वाले उठा लेंगे। तो भारत से थोड़े भयभीत भी है और इसी वजह से और कुछ उनकी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं जिस वजह से वो एक यूनिटी के रूप में सामने नहीं आ पा रहे हैं।
तो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी, यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भी ये देश एक दूसरे के विरुद्ध मतदान करते हैं। शार्क न तो यूरोपियन यूनियन अथवा आसियान की भांति आर्थिक शक्ति बन पाया और न ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी कोई राजनीतिक पहचान बना पाया है। बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री बेगम खालिदा जिया ने इसे बंटे हुए घर की संज्ञा दी है। तो ऐसा घर जो बंटा हुआ है, जो एक मत नहीं है, जो अलग अलग दिशाओं में जा रहा है, तो इसे बंटे हुए घर की संज्ञा दी गई है। ये थी सार्क का मूल्यांकन। अब बात करें असफलता के कारणों की, तो क्या कारण रहे? कुछ कारणों की बात तो हम मूल्यांकन में कर चुके हैं, थोड़े बहुत आगे देखिए। सार्क की असफलता के कारण दक्षिण एशिया विश्व का सबसे असंगठित क्षेत्र है। सार्क देशों के बीच आपसी व्यापार उनके कुल व्यापार का मात्र पाँच प्रतिशत ही। तो व्यापार को जहां खोलने की बात हुई, मुक्त करने की बात हुई, उसके बावजूद भी आज पाँच प्रतिशत ही इन देशों का आपस में व्यापार है। वर्ष 2006 में सार्क देशों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के लिए किया गया दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र SAFTA, South Asia free trade area समझौता वास्तविकता में बहुत अधिक सफल नहीं रहा। सार्क समूह की अंतिम पिछली बैठक वर्ष 2014 में नेपाल में आयोजित की गई थी। भारत के उरी क्षेत्र में हुए आतंकवादी हमले के बाद 2016 में इस्लामाबाद में प्रस्तावित सार्क के उन्नीसवें सम्मेलन को रद्द कर दिया गया था। इसके बाद से सार्क के किसी सम्मेलन का आयोजन नहीं हुआ। हाल के वर्षों में बिम्स्टेक में भारत की बढ़ती गतिविधियों के बाद सार्क के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह उठने लगा है। तो जहां श्रीलंका जैसा देश वो कोशिश कर रहा है कि धीरे धीरे आसियान की तरफ जाया जाए, भारत भी आसियान से मित्रता बढ़ाने को लिए आतुर है और भारत आसियान का एक कह सकते हैं कि एक आमंत्रित सदस्य है, स्थायी सदस्य तो नहीं बन पाया पर विशेष आमंत्रित सदस्य है। तो लगातार उसकी आसियान से नज़दीकियां बढ़ती जा रही है और साथ ही एक नया संगठन जो बिम्स्टेक है, जिसमें बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, ये ऐसे देश, श्रीलंका भी, थाईलैंड भी, तो ये ऐसे देश जो हिंद महासागर के देश हैं, वो बंगाल की खाड़ी विशेष तौर से आप देख लीजिए उस तरफ के, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि हम जो है व्यापारिक क्षेत्र में हम सहयोग आपस में बढ़ाएं। तो उनको लेकर के बिम्स्टेक जो स्थापना की गई उसमें भारत की बढ़ती हुई गतिविधियों से भी शार्क के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह उठने लगा। और क्यों, उसका कारण, सबसे बड़ा कारण देखें तो वो है पाकिस्तान। विशेषज्ञों के अनुसार भारत पाकिस्तान संघर्ष इस समूह की असफलता का एक सबसे बड़ा कारण है। भारत के लिए ऐसी स्थिति में पाकिस्तान के साथ सामान्य व्यापार को बढ़ावा देना बहुत कठिन है, जब यह सर्वविदित है कि पाकिस्तान आतंकवाद को संरक्षण देता है, जबकि पाकिस्तान समूह में उन सभी प्रस्तावों का विरोध करता है जिसमें उसे भारत का थोड़ा सा भी लाभ दिखाई देता है। तो क्यों असफल होगा ये शार्क, असफल हो रहा है? तो उसका सबसे बड़ा कारण पाकिस्तान की आतंकवादियों को प्रोत्साहन देने की नीति है। और जब तक पाकिस्तान इस नीति को और कश्मीर के संदर्भ में अपने दृष्टिकोण को नहीं बदलेगा, तब तक शार्क जैसा संगठन जो है वो प्रोग्रेस कतई नहीं कर सकता है। बात करें हम प्रासंगिकता की। अब क्या प्रासंगिकता हमें इसकी नज़र आती है? जब इतनी सारी बाधाएं हैं उसके बावजूद भी कहाँ इसका सदुपयोग हो सकता है? कि आज के वर्तमान संदर्भ में क्या इसकी हमें प्रासंगिकता नज़र आती है, कहाँ तक ये प्रासंगिक है, उसके बारे में बात करते हैं। शार्क के मार्ग में अनेक बाधाएं हैं, वह आगे भी रहेगी। आज पाकिस्तान जैसे राष्ट्र के होते हुए सबको साथ लेकर के चलना बहुत मुश्किल लग रहा है, फिर भी भारत अपनी तरफ से लगातार कोशिश कर रहा है कि इस मंच का सदुपयोग किया जाए। इस वर्ष भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कोविड 19 की चुनौती से निपटने के लिए शार्क देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक बैठक का आयोजन किया। तो भारत लगातार कोशिश कर रहा है कि इसका कुछ फायदा सभी सदस्य देशों की जनता को मिल सके। भारतीय प्रधानमंत्री के प्रस्ताव पर 15 मार्च 2020 को आयोजित इस वर्चुअल बैठक में शार्क देशों की सार्क देशों ने कोविड 19 की चुनौती से निपटने के लिए भारत की पहल का स्वागत किया है। भारतीय प्रधानमंत्री ने सामूहिक प्रयास से कोविड 19 की चुनौती से निपटने के लिए एक SAARC Covid 19 emergency fund, देखिए कितना महत्वपूर्ण एक फंड बनाया गया है, जिसमें सार्क देशों के लिए वहाँ मेडिसिन की सुविधा देना सबसे पहले या उनमें मेडिकल सुविधाएं देने की बात इस फंड के माध्यम से कोशिश। तो भारतीय प्रधानमंत्री ने एक कोशिश की कि इन देशों के अंदर एक इमरजेंसी फंड बना करके स्वास्थ्य सुविधाओं में विस्तार किया जाए। SAARC Covid 19 emergency fund स्थापित किए जाने का प्रस्ताव रखा और इस फंड के लिए भारत की तरफ से शुरुआती सहयोग के रूप में 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर देने की घोषणा की। तो कितनी बड़ी घोषणा भारत द्वारा की गई। इस बैठक में भारत ने शार्क देशों के विदेश सचिवों व अन्य अधिकारियों के साथ विचार विमर्श से इस फंड के लिए रूपरेखा तैयार करने का सुझाव दिया गया। अगर इसी तरह दूसरे देश भी सकारात्मक सोच रखेंगे तो निश्चित ही ये संगठन उन उद्देश्यों में कामयाब हो पाएगा जिनके लिए इनकी स्थापना की गई है। तो निश्चित ही इसकी प्रासंगिकता है।
लेकिन ज़रूरत है यहाँ पे सबको साथ में लेकर के चलने की, सोच विकसित करने की। तो अगर पाकिस्तान जैसा देश अपनी नीति में परिवर्तन करता है तो निश्चित ही शार्क उन उद्देश्यों की पूर्ति कर पाएगा, उन उद्देश्यों को प्राप्ति कर पाएगा जिन उद्देश्यों को लेकर के इसकी स्थापना की गई थी। तो ये था शार्क दक्षेस, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन और South Asian Association for Regional Cooperation SAARC. धन्यवाद।